Mrit Mahila Ko Mila Naya जीवन। घटना दिसंबर सन उन्नीस सौ उनहत्तर की है। युग ऋषि पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य यज्ञ कराने प्रथमतः पटना पहुंचे। इस यज्ञ में शामिल होने के लिए मेरे पिताजी श्री विजय कुमार शर्मा अपनी माताजी मेरी दादी के साथ जमालपुर से आकर यज्ञ में शामिल हुए। विशाल जन समूह के बीच हर्षोल्लास के साथ वैदिक रीति से यज्ञ का शुभारंभ हुआ। यज्ञ की समाप्ति पर सभी अपने अपने घर की ओर चल पड़े। पिताजी भी दादी के साथ मुंगेर की वापसी की ट्रेन पकड़ने पटना रेलवे स्टेशन पर आए। वहां पहुंचते ही दादी के पेट में अचानक बहुत तेज दर्द शुरू हुआ। लंबी यात्रा और दिन भर की थकान से पेट में गैस बन जाने की आशंका को लेकर पिताजी ने दादी को नींबू पानी पिलाया। दादी की तबीयत बजाय सुधरने के और भी बिगड़ती चली गई। दादी के मुंह से झाग निकलना शुरू हुआ और कुछ ही देर बाद दादी ने दम तोड़ दिया। दादी को मरे हुए चार घंटे गुजर चुके थे। चेहरे पर मक्खियां भिनभिनाने लगी थीं। लाश के चारों ओर भीड़ इकट्ठी हो गई थी। स्टेशन मास्टर रेलवे स्टेशन के अन्य कर्मचारियों के साथ लाश को जमालपुर भेजने की तैयारी में व्यस्त थे। तभी प्लेटफॉर्म नंबर चार के जन समुदाय ने नारा लगाया, गुरु जी की जय, गायत्री माता की जय। पिताजी प्लेटफॉर्म नंबर एक पर थे। नारे की ऊंची आवाज़ से उनका ध्यान प्लेटफॉर्म नंबर चार पर गया। उन्होंने दूर से गुरुजी को देखा। दौड़कर रेल की पटरियों को फलांगते हुए प्लेटफॉर्म नंबर चार पर पहुंचे। पिताजी की आंखों के आंसू रुक नहीं रहे थे। उन्होंने कंपकपाती हुई आवाज में गुरुजी से कहा, गुरुजी मेरी माँ मर गई। उन्हें आगे के शब्द पिताजी के गले में ही अटके रह गए। वे फूट फूट कर रोने लगे। गुरुदेव ने पिताजी के कंधे पर हाथ रखा और साथ लेकर दो नंबर प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए पुल की ओर बढ़े। भीड़ पीछे पीछे चल पड़ी। क्षण भर के लिए गुरुजी ने दादी की लाश को देखा और मुस्कुराते हुए बोल पड़े, उठा उठा, माँ को उठा। पिताजी किंग कर्तव्य विमूढ़ से खड़े रहे। गुरुदेव के दोबारा कहने पर उन्होंने यंत्रवत माँ को उठाने की चेष्टा की और आश्चर्य, दादी माँ सचमुच उठकर बैठ गई। उस वक्त दादी की उम्र प्रौढ़ावस्था की दहलीज पर खड़ी थी। गुरुदेव ने पिताजी से कहा, माताजी को घर ले जा, अब इनकी उम्र दो गुनी हो चुकी है। पिताजी दादी को लेकर खुशी खुशी वापस जमालपुर पहुंचे।
तभी से पूरा परिवार गुरुदेव को भगवान मानकर उनके युग परिवर्तन के अनुपम अभियान में जुट गया। युग ऋषि का कथन अक्षरशः सत्य हुआ। दादी माँ गुरु कृपा से उनकी दी हुई दोगुनी उम्र तक आनंद पूर्वक लोक सेवा करती रही और अंततः ऋषि सत्ता में विलीन हो गई। प्रस्तुति सुदर्शन कुमार, देव संस्कृति विश्वविद्यालय, Haridwar, उत्तराखंड।
हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।